क्या आपने कभी सोचा है कि जब भी हम intraday trading करने मार्केट में उतरते हैं तो अधिकतर मामलों में हमें भारी नुकसान क्यों सहना पड़ता है? ऐसा क्यों नहीं होता कि हम बहुत ही आसानी से बहुत सारे मुनाफे कमाकर मार्केट से बाहर आ जाएं? ये वीडियो मेरे साथ पूरी देखिए और आज इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि इंट्राडे ट्रेडर्स मोस्टली ऐसी क्या गलतियां कर देते हैं जिनकी वजह से उन्हें नुकसान सहना पड़ता है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब ये जानने के लिए कि अधिकतर इंट्राडे ट्रेडर्स क्या गलती करते हैं, हमें ये देखना होगा कि एक आम इंट्राडे ट्रेडर अपने दिनचर्या की शुरुआत किस प्रकार करता है। वो सुबह सुबह उठता है और देखता है कि आज के समाचारों में कौन सी कंपनी सबसे ज्यादा सुर्खियों में है। वो उस कंपनी को इसीलिए टारगेट करता है क्योंकि वो जानता है कि इस कंपनी से वो बहुत ही कम समय में बहुत सारे पैसे बना सकता है। तो वो उस कंपनी के शेयर्स को अपनी वॉच लिस्ट में डाल लेता है और उन पर नजर टिकाए बैठा रहता है जैसे ही मार्केट खुलती है। मान लेते हैं कि उसे आज सुबह सुबह अखबार में ऐसा कुछ दिखा जिससे उसे पता लगता है कि टेलीकॉम कंपनीज के शेयर्स आज बुलिश होने वाले हैं, आज उनके प्राइस बढ़ने वाले हैं। तो वो स्टॉक मार्केट के उन शेयर्स पे नजर टिकाए बैठा रहता है कि कब इनका प्राइस हल्का सा ऊपर जाए, कब मुझे वो ट्रेंड शो हो और कब मैं इनमें अपने पैसे लगा सकता हूं, कब मैं इन्हें खरीद सकता हूं। लेकिन धीरे धीरे वक्त बीतता जा रहा है और मार्केट के ग्राफ में कोई भी मूवमेंट नहीं आ रही, ना अप ट्रेंड ना डाउन ट्रेंड, ग्राफ बिल्कुल सीधा सीधा चले जा रहा है। वो चाहता है कि ग्राफ थोड़ा अप ट्रेंड जाए ताकि वो उसमें पैसा लगा सके और उसके बुलिश ट्रेंड का फायदा उठा सके, लेकिन ऐसा कुछ हो ही नहीं रहा। तो वो ट्रेडर अब यहाँ पे एक गलती करता है और वो लाता है अपनी अंतरात्मा का एक फैसला जो निर्धारित है उस अनियमित से समाचार पर जो उसने आज सुबह सुबह एक अखबार में पढ़ा था। वो सोचता है कि जब इतनी बड़ी खबर आई ही है तो इस कंपनी के शेयर तो ऊपर जाएंगे, तो मैं इसमें पैसे लगा देता हूं, इसको खरीद लेता हूं। वो उसमें कुछ पैसे लगा देता है, ट्रेडिंग शुरू कर देता है, बट फिर भी जो ग्राफ है वो ऊपर नहीं जाता, वो साइडवेज ही चलता रहता है। अब वो अंदर से थोड़ा-थोड़ा बेचैन हो रहा है और यही बेचैनी उसको मार्केट में पैसा गंवाने पर मजबूर कर देगी। उसका बेचैन होना उन ट्रेडर्स का काफी फायदा करवा देगा जो संदेह रहित होकर मार्केट में trades कर रहे हैं। वो इसी बेचैनी की आग को बुझाने के लिए जाता है ट्विटर पर और देखता है कि बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स ने इस स्टॉक के बारे में क्या कहा है। वो देखता है और उसे ये जानकर काफी खुशी होती है कि बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स भी यही मानते हैं कि ये स्टॉक्स बुलिश होने वाले हैं। फिर वो अपने मन में सोचता है कि जब सब यही सोच रहे हैं तो मैं कैसे गलत हो सकता हूं, ये स्टॉक बुलिश ही जाएगा, इसके प्राइसेस बढ़ने ही वाले हैं। तो वो अपनी कुछ और पूंजी उस ट्रेड में लगा देता है और वो फिर से उस ग्राफ पर बाज की तरह नजर टिकाए बैठा है ये देखने के लिए कि कब वो ग्राफ ऊपर जाएगा। अब धीरे-धीरे ग्राफ में थोड़ी-थोड़ी मूवमेंट आने लगती है, ग्राफ हल्का-हल्का ऊपर जा रहा है और उसकी खुशी का स्तर अतुल है। वह इतना खुश इसलिए है क्योंकि हर छोटी-छोटी एक रुपए की मूवमेंट से भी वो हजारों रुपए का प्रॉफिट कमा रहा है और सिर्फ कुछ मिनटों में उसने अपनी तीन महीने की सैलरी को एज एन एडवांस प्रॉफिट कमा लिया है, वो भी सिर्फ एक ट्रेड में। intraday trading में अक्सर वो लोग ही पैसे गवा कर जाते हैं जो अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखना सही प्रकार से नहीं जानते।
अब जब यहाँ पर वो इतना आत्मविश्वसित हो गया था और उसे इतने प्रॉफिट्स मिल रहे थे तो उसे सही समय देखकर मार्केट से एग्जिट ले लेना चाहिए था, लेकिन यही उसकी थी सबसे बड़ी गलती। अक्सर इंट्राडे ट्रेडर्स एंट्री को तो बहुत महत्व देते हैं, लेकिन एग्जिट के महत्व को नजरअंदाज कर देते हैं। जब ग्राफ ऊपर से नीचे आ रहा था तो उसके थोड़े से नुकसान को बहुत जल्दी कवर अप करने के लिए उसने अपनी और ज्यादा कैपिटल लगा दी और अंत में उसने अपने अकाउंट को खाली करवा लिया बहुत भारी नुकसान के साथ। तब जाके उसे ये एहसास हुआ कि ट्रेडिंग करना सरल तो है पर आसान नहीं है। अब जरा अगर हम इस मामले पर गौर फरमाएं तो उसने गलती कहां की? उसने गलती सबसे बड़ी यहां की कि उसने सोचा कि मैं इस ट्रेड से कितने पैसे कमा सकता हूं, इसकी बजाय उसे सोचना चाहिए था कि मैं इस ट्रेड में कितने पैसे गवा सकता हूं। आप जब भी ट्रेड करने जाओ आपको एक stop loss जरूर रखना है, आपको अपनी एक लिमिट रखनी है कि मुझे इतने नुकसान के बाद मार्केट से एग्जिट ले लेनी है। अगर आप एग्जिट के समय को महत्व देने लग जाएंगे तो आपकी trades में प्रॉफिट बढ़ जाएगा और losses काफी कम हो जाएंगे। जिस दिन से आपने ट्रेडिंग को नियम कायदे कानून से करना शुरू कर दिया उस दिन से आपके losses बहुत ही कम हो जाएंगे। और अगर आप ऐसे अनियमित से समाचारों पर ट्रेड करते रहेंगे तो आपके रिटर्न्स भी काफी अनियमित से होंगे। आपको कुछ दिन तो फायदा होगा लेकिन काफी दिन नुकसान होने वाला है। एक और चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप इंट्राडे को कभी भी पोजिशनल में कन्वर्ट मत कीजिए सिर्फ इस कारण से कि आपको इंट्राडे में थोड़ा सा नुकसान हो गया। मान लेते हैं कि आप इंट्राडे ट्रेड कर रहे हैं और आपको दिन के एंड तक थोड़ा सा नुकसान हो रहा है, तो आप सोचते हैं कि मैं अगर इस इंट्राडे को पोजिशनल में कन्वर्ट कर दूं तो शायद मुझे कल प्रॉफिट्स मिल जाएं। ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना। अगर वो इंट्राडे है तो प्लीज उसे तीन बज के बीस मिनट से पहले क्लोज कर दीजिए, सिर्फ इस सोच में कि वो आपको कल फायदा दे के जाएगा। आप इसे पोजिशनल में कन्वर्ट मत कीजिए, आपको काफी भारी नुकसान भी हो सकता है। याद रखिएगा कि अगर आपको intraday trading में अच्छे खासे मुनाफे कमाने हैं तो आपको ट्रेडिंग के रूल्स पता होने चाहिए, कुछ नियम कायदे कानून पता होने चाहिए, आपको पोजीशन साइजिंग के बारे में जानना होगा, आपको हर ट्रेड में कितना रिस्क है उसके बारे में जानना होगा। जब आप ये सारी चीजें समझकर लागू कर कर intraday trading करने जाएंगे तो आपके मुनाफा कमाने की संभावनाएं काफी बढ़ जाती हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपने मुझसे कुछ सीखा होगा। अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज नीचे कमेंट करके हमें बताइए। अगर आपको ऐसी वीडियोस और देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पे और ऐसा बहुत सा कंटेंट आता रहता है। Thank you so much.